आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक न्यू डिजान देखिए कितनी आशान इसे कितनी सुन्दर सी डिजान बनके तैयार हो जाती है इसमें मैंने एक दो तीन कली बना ली है मैं आपको शुरुवात से ही बता रही हूँ और अब क्या करेंगे देखो यहाँ पर इसमें मैंने ये दो रो लगा ली है आपको दिख रही होगी तो तीन कली मेरी बनके तैयार है तो एक कली मैं आपको बना कर दिखाऊंगी तो उसके लिए हम जैसे फंदे डालते हैं वैसे ही ऐसे समझो मैंने इसमें फंदे डाल रही है और देखो कितनी सुन्दर सी प्यारी सी जिल्यान बनके तैयार हुई है तो अब क्या करेंगे देखो मैं शुरूबात से ही बता रही हूँ अगर आप साड़ी से बनाना चाती हैं तो भी बना सकती हैं किसी से भी बनाना चाती हैं तो बना सकती हैं अब क्या करेंगे इसमें ये दो फंदे मैंने छोड़ दिये हैं और तीसरे फंदे से इस तरीके से बनाना इस्टार किया है मैंने उल्टी तरफ से ही अपने कलर चेंज करेंगे और बहुत ही आशानीजे यह बन जाता है देखिए आप न्यू है मेरे चैनल पर तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें दोस्तों किसा सियर करें कमेंट करें ताकि मुझे पता चला चाहिए कि आपको मेरे यह न्यू वीडियो कैसी लगी तो एक एक इस तरीके से हम ऐसे इधर की साथ से भी अपने फंदे डालेंगे यानि बनाएंगे सौरी फंदे तो मैंने इसमें डाल लिये हैं इस तरीके से दागे को ऐसे फंदों के उपर डालते जाएंगे और बनाते जाएंगे देखिए यह वाले फंदे मैंने छोड़ दिये यहीं से अब क्या गरेंगे इसे बनाएंगे अभी अब यह दो फंदे मैंने छोड़ दिये दो फंदी मेने बिना बुने उतारे अब यहां से फिर से बनाएंगे इस वाले कलर से बहुत ही आशानी से यह वाली देजान आप सीख जाएंगे अगर आप मेरे पूरी वीडियो देखेंगे तो इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है बनाते समय देखिए अब यहां से फिर से लेंगे अपने सभी फंदों को और बनाते जाएंगे अगर आप साड़ी से बनाना चाहते हैं तो एक एक इंची की पक्टे या कट करें और अगर आप उन से बनाना चाहते हैं तो प्रवपर ही मेरी तरह बनाएं अब यहां से अपने दागे दो फंदे ता रहेंगे और इस वाले कलर से बनाना इस्टाइट करेंगे तो इसी तरीके से हम सभी फंदाओं को दो-दो करके छोड़ी लेते हैं फिर मैं आपको दिखाते हैं तो देखिए अब यहां से हम कलर चैनल नहीं करेंगे इस तरीके से यह मैंने बना लिया अब अपनी तरब करेंगे दागे को अब क्या करेंगे देखो इस तरीके से सभी दागों को लेंगे अब हमने यह बाले छोड़े थे उन्हें भी बना लेंगे इस तरीके से बना लिये अब यहीं से अपने दागे को चैन्ज करेंगे तो देखिए ऐसे इस सभी को मैंने अब क्या करेंगे देखो दियाज से देखना अब यहां से देखिए अब यहां से अब क्या करेंगे अब यहीं से अपने दागे को ओड़ लेंगे अब यहां से दूसरा कलर लगाएंगे यह बाला कि जैसे हमने यह दो दो करके छोड़े थे बैसे ही हम दो दो करके बढ़ाते जाएंगे देखिए आपको दिख रहे होंगे अब यहां से इस वाले कलर से ही बनाएंगे यानि दो रो एक कलर की बनानी हैं दो रो एक कलर की बनानी एक तरब से अगर आप मेरे चैनल पर नूँ हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें दोस्तों को सब्सक्राइब करें कमेंट करें अब ये दोनों फंदों को भी इसी से बनाएंगे अब ये वाला कलर है तो दागे को इधर की साइद में कर लेंगे अब हम इस वाले कलर से बनाएंगे इस वाले से यहां से देखिए अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो बहुत बहुत धन्यवाद आपको और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और निवनी वीडियो इसी तरीके से देखते रहे हैं तो देखिए जैसे मैंने आपको ये वाला थोड़ा सा बना कर दिखाया है वैसे ही इसे भी बना लेते हैं फिर मैं आपको दिखाती हूँ तो देखिए दो फंदे हैं इसे भी हम बना लेंगे इस तरीके से अब इधर की साइट से हम क्या करेंगे दो रोप लगाएंगे सभी पर एक लग गई है एक और लगाएंगे फिर हमारी यानि कली बन के तैयार हो जाएगी एक कली बन जाएगे फिर हमारी मैं आपको दिखाती हूँ अभी देखिए मैं दूसरी रो लगा रही हूं अब यहीं से हम क्या करेंगे दूसरी रो यानि दूसरी कली बनाना इस्टार्ट करेंगे यानि चार कली बन गई हैं देखो अब मैं आपको दिखाती हूं और पांच भी कली स्टार्ट करेंगे मैं आपको दिखाती हूँ देखो यह वाली दो कलर छोड़ देंगे यहां पर दो फंदे अब इस वाली फंदे से यानि इस वाली कलर से फिर से फंदे लेंगे तो यह मेरी दूसरी कली स्टार्ट हो गई है मैंने एक अभी आपको बना कर दिखाई थी तीन पहले बनी हुई थी और एक यह मैंने आपको शुरुबात से दिखाई थी बना कर कि इस तरीके से बनाना है तो मैं इस वीडियो में बस इतनी ही बना कर दिखा रही हूँ एक कली इसे अगर आप मेरी पूरी वीडियो देखेंगे तो अपने पूरा जोर मैट बना लेंगे तो आपको दीख रहा होगा मैंने इसमें ये वाली कली आपको बना कर देखाई है देखिए ये वाली कली मैंने बना कर दिखाई ये वाली पहले से बनी हुई थी तीनो तो कितनी आश्रानी से ये वाली कली बनके तैयार हो जाती है आपको दिख रही होगी और ये मेरी पांच भी कली बनना स्टार्ट हो गई तो मैं इससे ज्यादा नहीं बना रहे हूँ इस वीडियो में बस इतना ही बना रहे हूँ आप मेरी पूरी वीडियो देखें और पूरा डोर्मेट अपना बनाएं तो इस वीडियो में बस इतना ही